Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 23 जून 2020 के दैनिक जागरण को आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इसमें उन सभी प्रमुख हेडलाइंस को लिया गया है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगी। इसमें sports, international, national, बिजनेस, editorial सभी पेजों को कवर किया जाता है इस वीडियो के अंतर्गत। तो अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपनी मोटिवेशनल लाइन को दे, देख लेते हैं। उठो, जागो, तब तक लक्ष्य के पीछे भागो जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। यानी एक विद्यार्थी के जीवन का लक्ष्य सिर्फ इतना होना चाहिए कि जब तक वो सफलता हासिल ना कर ले तब तक वो प्रयास करता रहे, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता रहे। यानी आपको अगर आपने अगर कुछ डिसाइड किया है, अपने सपने देखे हैं या फिर कोई पद के बारे में सोचा है, किसी विशेष नौकरी के बारे में सोचा है, तो आपको तब तक प्रयास करना है, तब तक उसके पीछे पढ़ाई करनी है, खूब लगन से पढ़ाई करनी है जब तक आपको वो पद, नौकरी नहीं मिल जाती है। क्योंकि सफलता के लिए कोई और विकल्प नहीं होता है मेहनत के अलावा। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं, यानी कि आज की न्यूज़पेपर को। सबसे पहले है नेशनल न्यूज़। पहली नेशनल न्यूज़ है, चीन ने माना मारा गया हमारा सैन्य कमांडर। भारत गलवान घाटी समेत एलएसी पर यथास्थिति बहाली के रुख पर कायम है, उसी पर लिखी गई है ये न्यूज़। दूसरी न्यूज़ है, परवान नहीं चढ़ सकी प्रधानमंत्री की सांसद आदर्श ग्राम विकास योजना। तो पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं। चीन ने माना मारा गया सैन्य कमांडर। पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर गलवान घाटी में हुए खूनी संघर्ष से गंभीर हुए तनाव के हालात का रास्ता निकालने को लेकर भारत और चीन के बीच हुई कमांडर स्तर की बैठक में भारत ने एलएसी पर पूर्व की यथास्थिति बहाल की शर्त में कोई नरमी नहीं दिखाई है। वहीं चीन ने भी अभी तक अपना रुख नहीं बदला है। हालाँकि कमांडर कॉन्फ्रेंस के दौरान चीन ने पहली बार स्वीकार किया कि गलवान घाटी के संघर्ष में चीनी सेना का कमांडर भी मारा गया था। इस बीच सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवाने ने सेना के शीर्ष कमांडरों के साथ बैठक में मौजूदा हालात पर चर्चा की है। सेना के साथ वायुसेना ने चीन से सभी लगी साढ़े चार हजार किलोमीटर की लंबी सीमा के सभी अग्रिम मोर्चे पर अपनी तैनाती और मोर्चाबंदी बढ़ा दी है। गलवान घाटी की हिंसक झड़प के बाद गुरुवार को हुई आखिरी बातचीत के बाद भारत और चीन के कमांडरों की सोमवार को कमांडर स्तर की वार्ता का दौर फिर शुरू हुआ है। गलवान घाटी के निकट चुशूल सेक्टर में चीन के मोल्डो सैन्य कैंप पर हुई दोनों देशों के कमांडर स्तर की वार्ता में भारत की ओर से मेजर जनरल हरिंदर सिंह ने भाग लिया है। इस बैठक के नतीजों पर अभी किसी तरह की औपचारिक या अनौपचारिक जानकारी साझा नहीं की गई है।
नेक्स्ट न्यूज़ है, परवान नहीं चढ़ सकी प्रधानमंत्री की सांसद आदर्श ग्राम विकास योजना। गाँव के विकास के लिए प्रधानमंत्री की पहल पर शुरू की गई योजना का ना तो प्रत्यक्ष प्रभाव देखा गया है और न ही इसमें कोई अपेक्षित उद्देश्य पूरा हो पाया है। यह जानकारी ग्रामीण विकास मंत्रालय ने योजना के प्रदर्शन पर कराए गए एक सर्वे के बाद दी है। प्रधानमंत्री ने 15 अगस्त 2014 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर दिए गए भाषण में सांसद आदर्श ग्राम योजना की घोषणा की थी। अब देखिए, इसमें एक पॉइंट इंपॉर्टेंट ये बना है कि प्रधानमंत्री सांसद आदर्श ग्राम विकास योजना कब शुरू हुई थी, तो इसका आपका राइट आंसर होगा 15 अगस्त 2014 को इसे इसकी प्रधानमंत्री ने बोला था और 11 अक्टूबर 2014 से इसे लॉन्च किया गया था। ग्रामीण विकास मंत्रालय ने कुछ समय पहले ग्राम विकास की इस योजना के क्रियान्वयन और प्रभाव को जानने के लिए विशेष समीक्षा आयोग गठित किया था। सीआरएम ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि एसएजीवाई योजना के लिए पृथक फंड निर्धारित नहीं किया गया था। योजना के लिए दूसरे फंड से कटौती करनी पड़ी थी। सर्वे टीम ने गांवों के दौरे में कर, दौरा करके पाया कि गांवों में इस योजना का कोई प्रभाव नहीं दिखाई दिया है। सीआरएम ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि जहां सांसद अतिरिक्त सक्रिय हो रहे गांवों के आधारभूत ढांचे पर थोड़ा बहुत असर दिखाई दिया, लेकिन कुल मिलाकर ऐसा कोई प्रत्यक्ष प्रभाव नहीं दिखा जिसे उल्लेखनीय माना जा सके। ऐसे में इन गांवों को आदर्श गांव न मानते हुए सीआरएम ने योजना की समीक्षा का सुझाव दिया है। सीआरएम का मानना है कि जिस मंशा से यह योजना शुरू की गई थी वैसा कोई परिणाम देखने को नहीं मिला है। नेक्स्ट न्यूज यानी कि अब नेक्स्ट न्यूज है, परीक्षाओं को लेकर गेंद सुप्रीम कोर्ट के पाले में। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं की लंबित परीक्षाओं को लेकर मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने अब गेंद सुप्रीम कोर्ट के पाले में डाल दी है, जहां मंगलवार को लेकर इसे लेकर सुनवाई होनी है। हालाँकि मंत्रालय के रुख से साफ है कि वह कोरोना संक्रमण की मौजूदा परिस्थितियों को देखते हुए परीक्षाएँ कराने के बिल्कुल पक्ष में नहीं है। बावजूद इसके वह परीक्षाओं को लेकर की गई तैयारियों से भी कोर्ट को अवगत कराना चाहता है। यही वजह है कि कोर्ट को भेजे जवाब में उसने परीक्षाएँ स्थगित करने सहित उसे कराने से जुड़ी तैयारियों का पूरा ब्यौरा दिया है। मंत्रालय नेट और जेई मेंस जैसी परीक्षाओं को लेकर थोड़ा और इंतजार करने के पक्ष में है। यही वजह है कि परीक्षाओं को लेकर 30 जून के आसपास एक बार फिर से समीक्षा की जाएगी। इसके बाद उस समय की तिथि यानी स्थिति को देखते हुए निर्णय लिया जाएगा। वैसे भी जेई मेंस की परीक्षाएँ 18 से 23 जुलाई और नीट की परीक्षाएँ 26 जुलाई को होनी है। ऐसे में इन परीक्षाओं को लेकर अभी समय है।
तो ये नेशनल पेज की तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा इंटरनेशनल पेज। इंटरनेशनल पेज में हमारे लिए तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं। इंटरनेशनल पेज में हमारे लिए तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं। पहली न्यूज़ है, जापान से भी उलझा चीन, बदला लेने की दी चेतावनी। पूर्वी चीन सागर में एक विवादित द्वीप का नाम नाम बदलने से चीन जापान पर बौखला गया है। दूसरी है, दूसरा है कि क्या मॉस्को से निकलेगा तनाव खत्म का रास्ता, क्योंकि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह मॉस्को यानी रूस के दौरे पर हैं। भारत और चीन दोनों से अच्छे संबंध रखने वाला एकमात्र एक ही देश है, वो है रूस। दुनिया में एक दिन में मिले रिकॉर्ड संक्रमित। तो पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं। पहली न्यूज़ है, जापान से भी उलझा चीन, बदला लेने की दी चेतावनी। भारत के साथ सीमा पर विवाद खड़ा करने के बाद चीन अब जापान के साथ भी उलझ गया है। जापान के एक शहर प्रशासन द्वारा एक द्वीप समूह का नाम बदलने से भड़के चीन ने बदला लेने की चेतावनी दी है। यह द्वीप समूह पूर्वी चीन सागर में स्थित है। इस निर्जन द्वीप समूह पर चीन अपना दावा करता है। जापान में इसे सेनकाकू नाम से जाना जाता है, जबकि चीन इसे दियाओ कहता है। इस क्षेत्र का नाम बदले जाने से दोनों देशों में तनाव और बढ़ सकता है। जापानी प्रसार प्रसार प्रसारक एनएचके के अनुसार दक्षिण जापान के इशिगाकी शहर की विधायिका में हाल में एक बिल पारित किया गया। इसमें शहर के प्रशासनिक क्षेत्र के दायरे में आने वाले इस द्वीप समूह का नाम एक अक्टूबर से टोनोशिरो से बदलकर टोनोशिरो सेन, सेनकाकू करने का प्रावधान किया गया था। यह बदलाव प्रशासनिक गलतफहमी से बचने के लिए किया गया था, क्योंकि इस इशिगाकी में टोनिशोरो नाम का एक और स्थान है। इस कदम पर चीन के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि यह बिल चीनी संप्रभुता का गंभीर उल्लंघन है, बिल अवैध है और इस सच को नहीं बदला जा सकता है कि दियाओ चीन का है। मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियन ने पत्रकारों से बातचीत में कहा, चीन अपनी संप्रभुता की रक्षा करने के लिए दृढ़ है। चीन ने जापान के समक्ष अपनी शिकायत दर्ज कराई है। नेक्स्ट है, क्या मॉस्को से निकलेगा तनाव खत्म करने का रास्ता? पूर्वी लद्दाख में चीन के अतिक्रमण के बाद भारत के साथ अपने रिश्ते बेहद तनावपूर्ण हालात में पहुँच चुके हैं। वैसे दोनों देशों के बीच हालात को ठंडा करने की कोशिश भी जारी है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि क्या मौजूदा तनाव को खत्म करने का रास्ता मास्को से निकलेगा? यह सवाल इसलिए नहीं उठा है कि रूस की फिलहाल, रूस ही फिलहाल एक एक लौता देश है जो दोनों देशों के साथ बेहद करीबी रिश्ते रखता है। भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सोमवार को रूस की तीन दिवसीय यात्रा पर वहाँ पहुँच चुके हैं और मंगलवार को रूस और भारत, चीन के विदेश मंत्रियों की एक संयुक्त वर्चुअल बैठक भी होनी है। रूस पहले ही अपने दोनों मित्र देशों के साथ बेहद खतरनाक स्तर पर पहुँच चुके इस तनाव को खत्म करने की मंशा जता चुका है। रक्षा मंत्री ने मास्को जाने से पहले यह जानकारी दी थी कि वहाँ वे विक्ट्री डे परेड के आयोजन में शिरकत करेंगे और प्रवास के दौरान रूस के साथ रणनीतिक व रक्षा संबंधों को और मज़बूत करने के लिए बातचीत करेंगे। रूस के विक्ट्री डे परेड में भारतीय सेना का एक दल भी हिस्सा लेगा। नेक्स्ट न्यूज़ है, दुनिया में एक दिन में मिले रिकॉर्ड संक्रमित। कोरोना महामारी से जूझ रही दुनिया में एक दिन में रिकॉर्ड लोग इस घातक वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। WHO ने बताया कि बीते 24 घंटे में विश्व में एक लाख तिरासी हज़ार से ज़्यादा नए मामले सामने आए हैं। एक दिन में मामलों का यह सर्वाधिक आंकड़ा है, जबकि संक्रमित लोगों का वैश्विक आंकड़ा भी 90 लाख के पार पहुँच गया है। संयुक्त राष्ट्र की इस स्वास्थ्य एजेंसी ने रविवार को कहा कि ब्राज़ील और अमेरिका में तेज़ी से नए मामले पाए जा रहे हैं। ब्राज़ील में सर्वाधिक चौवन हज़ार सात सौ इकहत्तर नए मामले मिले हैं। इसके बाद अमेरिका में छत्तीस हज़ार छह सौ सत्रह संक्रमित पाए गए हैं। अमेरिका में अब तक तेईस लाख सत्तावन हज़ार से अधिक लोग इसकी चपेट में आ चुके हैं और एक लाख बाईस हज़ार से ज़्यादा लोग की जान जा चुकी है, जबकि ब्राज़ील में संक्रमित लोगों की तादाद दस लाख छियासी हज़ार से ज़्यादा हो गई है। यहाँ मरने वालों की संख्या भी पचास हज़ार के पार पहुँच गई है। विशेषज्ञों का मानना है कि बढ़, बढ़ते मामलों के मुख्य का, कारण बड़े पैमाने पर हो रही जाँच और व्यापक संक्रमण भी हो सकते हैं। तो ये इंटरनेशनल पेज की तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है हमारे लिए। पहला है कि विदेशी कंपनियों को भारत लाने के लिए राज्यों ने भी कमर कसी है और दूसरी न्यूज़ है डेढ़ सौ अरब डॉलर को छूकर लौटी रिलायंस। तो पहली न्यूज़ है कि विदेशी कंपनियों को भारत लाने के लिए राज्यों ने भी कसी कमर। चीन से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ रही विदेशी कंपनियों को भारत लाने के अभियान में राज्यों का सहयोग मिलने लगा है। इस दिशा में पंद्रह से अधिक राज्यों ने अपने अपने राज्यों के श्रम कानून में सुधार किए हैं। राज्य मैन्युफैक्चरिंग पार्क लगाने में भी गहरी दिलचस्पी दिखा रहे हैं। वहाँ की सरकारें सिंगल विंडो विकसित करने के साथ कई साहसिक कदम उठा रही हैं। राज्यों के सहयोग के बिना चीन से काम कर रही विदेशी कंपनियों को भारत लाना संभव नहीं होगा। विदेशी कंपनियों राज्य में ही अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाएँगी, जहाँ निवेशकों को राज्यों के नियम कानून के मुताबिक चलना होता है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने बताया कि मैन्युफैक्चरिंग को आकर्षित करने के लिए देश के पंद्रह सत्रह राज्यों ने अपने अपने श्रम कानून में सुधार किए हैं और इन सुधारों को जल्द ही सार्वजनिक कर दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, महाराष्ट्र एवं गोवा जैसे राज्य पहले से ही इस दिशा में कदम उठा चुके हैं। हिमाचल प्रदेश, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, राजस्थान भी श्रम कानून सुधार करने वालों की सूची में शामिल हो सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, डेढ़ सौ अरब डॉलर को छूकर लौटी यह लॉटरी लिख गया है, लौटी रिलायंस। दुनिया भर की कंपनियों कंपनियाँ इस समय कोरोना संकट के चुनौतीपूर्ण दौर से गुजर रही हैं, लेकिन मुकेश अंबानी नियंत्रित रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के लिए यह दौर मानो वरदान बनकर आया है। इस दौर में कंपनी ने न केवल देश का सबसे बड़ा राइट्स इशू लॉन्च किया, बल्कि पिछले सप्ताह कर्ज मुक्त होने की भी घोषणा की है। इस सप्ताह सोमवार को आरआईएल ने एक और कारनामा करते हुए 150 अरब डॉलर मूल्य की पहली भारतीय कंपनी बनने का कीर्तिमान स्थापित किया। नेटवर्थ के लिहाज से वे दुनिया की नौवीं सबसे बड़े और शीर्ष दस में एकमात्र एशियाई हैं। सोमवार को शेयर बाज़ार में सुबह के कारोबार के दौरान आरआईएल के शेयरों में जोरदार खरीदारी के चलते कंपनी के बाज़ार पूंजीकरण में अट्ठाईस हज़ार दो सौ अड़तालीस दशमलव सत्तानवे करोड़ रुपए का उछाल दर्ज किया गया। इसके बाद कंपनी का बाज़ार मूल्य ग्यारह लाख तिरालीस हज़ार छह सौ सड़सठ करोड़ रुपए यानी 150 अरब डॉलर पहुँच गया। और जैसा कि 10 लोगों में इनका नाम आ गया है, ये नौवें नंबर पर हैं। पहले नंबर पर हैं जेफ बेजोस, जो कि <clears throat> उनकी संपत्ति है 160 अरब डॉलर, बिल गेट्स 112 अरब डॉलर, मार्क जुकरबर्ग 90.6 अरब डॉलर। तो ये बिजनेस पेज की दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में हर बार की तरह तीन आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है हमारा नए अवसरों के द्वारा खो, खोलती आपदा द्वार। यह अच्छा है कि विभिन्न राज्य शहरों के शहरों से लौटे कामगारों को रोज़गार मुहैया कराना अपना नैतिक दायित्व मान रहे हैं और इस क्रम में अपनी क्षमता का नए सिरे से आकलन भी कर रहे हैं। इसी पर लिखा गया है यह आर्टिकल और यह आर्टिकल लिखा है जीबी पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान प्रयागराज के निदेशक बद्री नारायण द्वारा। दूसरा है कैसे लड़ाई चीन से आर्थिक लड़ाई, मतलब कैसे लड़ी जाए, यहाँ पर लड़े लड़ी जाए होगा। तो इस आर्टिकल में ये बेसिकली ये लिखा गया है कि चीन को आर्थिक चोट देने के लिए चीनी सामान के बहिष्कार से ज़्यादा उसे अधिक निर्यात पर ज़ोर देना चाहिए। इसी पर लिखा गया है ये आर्टिकल और ये आर्टिकल लिखा है अर्थशास्त्र के प्रोफेसर डॉक्टर सुरजीत सिंह गांधी द्वारा। और तीसरा आर्टिकल है नाकामी का सबक, जिस तरीके से प्रधानमंत्री सांसद आदर्श ग्राम योजना एक विफलता की साबित हुई है, उस पर अब गौर करने की ज़रूरत है। नाकामी है ये, तो अब इसमें सोचना चाहिए कि और क्या प्रयास किए जा सकते हैं इस, ताकि इसको सफल बनाया जा सके।
पहले आर्टिकल से शुरू करते हैं। नए अवसरों के द्वार खुलती आपदा। कामगारों का अपने गाँव शहर से रोज़गार की तलाश में बाहर जाना एक सहज सामाजिक प्रक्रिया रही है। वे जिन महानगर में जाते हैं, वहाँ मेहनत कर उसे समृद्ध बनाते हैं। उनके जाने से उनके गृह क्षेत्र में एक भावनात्मक रिश्ता पैदा हो जाता है, किंतु वहाँ की आर्थिक दुनिया में थोड़ा बदलाव घटता है। वे बाहर जाते ही इसलिए हैं कि उनके गृह क्षेत्र राज्य में उनकी जीविका के अवसर या तो कम होते हैं या संकुचित। कामगारों के रोज़गार की तलाश में बाहर जाने की इस सहज सामाजिक एवं आर्थिक प्रक्रिया में एक बड़ी उथल पुथल कोरोना महामारी आने से हुई। इसने इस सामाजिक आर्थिक प्रक्रिया को उल्टा कर दिया है। आज जहाँ रोज़गार है, वहाँ से कामगार लौट लौट कर अपने घर जा चुके हैं। 2011 की अगर हम जनगणना की बात करें तो उसके अनुसार भारत में प्रवासी कामगारों की संख्या पैंतालीस दशमलव छत्तीस करोड़ यानी मानी जाती है। इनमें से लगभग 50 प्रतिशत प्रवासी कामगार उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान जैसे राज्यों से आते हैं। इनमें से भी सर्वाधिक प्रवासी कामगार उत्तर प्रदेश एवं बिहार से ही आते हैं। एक अनुमान के अनुसार लॉकडाउन के बाद दो करोड़ से ज़्यादा प्रवासी कामगार अपने गाँव, शहर और घर लौट आए हैं। उनसे बातचीत से यह संकेत मिले हैं कि इनमें से लगभग 60 प्रतिशत अब अपने गृह क्षेत्र में ही गुजर बसर करना चाहते हैं। शेष 40 प्रतिशत का मानना है कि गृह क्षेत्र में काम नहीं मिलेगा तो रोजी रोटी रोज़गार के लिए बाहर तो आना ही पड़ेगा। अब प्रश्न उठता है कि इन श्रमिकों का पुनर्वास गृह क्षेत्रों में किस प्रकार से किया जाए? क्या हमारे समाज की इतनी मूल्यवान श्रम शक्ति बेकार होकर रोजी की तलाश में अपने गाँव शहर घूमेगी? अच्छी बात यह हुई है कि राज्य सरकारों ने बड़े शहरों से लौटे हुए प्रवासी कामगारों को रोज़गार मुहैया कराने को अपना नैतिक दायित्व मानकर इस दिशा में काम करना शुरू किया है। इसके लिए इन कामगारों की दक्षता एवं योग्यता के अनुसार आंकड़े इकट्ठा कर उन्हें समायोजित करने की अनेक कोशिशें विभिन्न राज्य सरकारें कर रही हैं। इस इन सरकारों को समायोजित करने में आज सबसे मददगार मनरेगा कार्यक्रम है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में राज्य में लगभग सत्तावन दशमलव तेरह लाख कारोबार को काम, कामगारों को काम दिया जाएगा। देखिए जैसे ही कोरोना काल आया, यानी कि लॉकडाउन, जो पहला लॉकडाउन आया, उसके बाद से जो श्रमिक थे, जैसे फैक्ट्रियाँ बंद हो गई, काम धंधे बंद हो गए, मजदूरी मिलना बंद हो गई तो उसमें क्या हुआ कि मजदूरों के सामने जीविका का सबसे बड़ा संकट आ गया। क्योंकि दिहाड़ी मजदूर जो होते हैं, वो प्रतिदिन के हिसाब से कार्य करते हैं, यानी कि एक दिन काम, जैसे वो सोमवार को काम करेंगे, यानी मंडे को तो उन्हें उस दिन का ही पैसा मिलेगा, चाहे वो 500 मिले या 600।
अब जब कोरोना काल में लॉकडाउन की घोषणा की गई तो फैक्ट्रियाँ बंद हो गईं, रोज़गार मिलना बंद हो गया, रोज़गार मिलना बंद हुआ तो उनकी आजीविका भी बंद हो गई। अब आजीविका बंद होने से उनके पास जो जमा पूंजी थी उससे तो वो 10, 15, 20 दिन काम चलाते रहे, लेकिन एक समय ऐसा आया जब उनकी आजीविका यानी कि जो उन्होंने बचाकर रखा था वो पूरी तरीके से समाप्त हो गया। उसके बाद जो सरकार ने थोड़ी बहुत मदद करी, खाना दिया रहने के लिए, लेकिन और घोषणाएँ भी करी कि आप जिस भी मकान में रहते हैं उस किराएदार से किराया नहीं लिया जाएगा, लेकिन फिर भी कुछ मकान मालिक दबाव बनाते रहे। इन सभी परिस्थितियों को देखते हुए कामगारों ने पलायन करना ही उचित समझा। आपने न्यूज़ चैनल्स में भी देखा होगा वीडियो के थ्रू या यूट्यूब पर देखा होगा कि लोग पैदल चले जा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चों को पैदल चलने के लिए पैदल चलने के लिए मजबूर हैं और वो कर भी क्या सकते हैं। लोग पैदल जा रहे हैं भूखे प्यासे। उस समय तो और प्रचंड गर्मी थी माना जा सकता है, उसमें भी साढ़े सात सौ किलोमीटर, आठ सौ किलोमीटर, छः सौ किलोमीटर, कोई साइकिल से जा रहा है, कोई पैदल जा रहा है। तो इन सब परिस्थितियों को अगर हम देखें तो अब जो प्रवासी मजदूर गए हैं वापस, वो ये कह रहे हैं कि पहले बात तो जैसे उसमें साठ परसेंट ये कह रहे हैं कि अब हम शहर की तरफ रुख नहीं करेंगे रोजगार के लिए, जितने भी संसाधन होंगे रोजगार के हम गाँव में ही रहकर रोजगार तलाश लेंगे। लेकिन उसमें भी चालीस परसेंट लोग ये कह रहे हैं कि अगर स्थिति सामान्य होती है तो हम शहरों में जाकर रोजगार की तलाश करेंगे। लेकिन उचित इसमें अब ये भी किया जा रहा है, राज्य सरकारें भी अच्छा कदम उठा रही हैं कि मनरेगा के तहत उनको उन्हीं के गृह निवास यानी कि गृह गाँव में अब रोजगार दिया जा रहा है। कोरोना के कारण शहर से लौट आए श्रमिकों के पुनर्वास का मॉडल विकसित करने की दिशा में कुछ राज्य रचनात्मक विकल्प भी विकसित करने में लगे हुए हैं। स्थानीय स्रोतों के विकास के साथ इन कामगारों को जोड़ना मुख्य रणनीति है। ऐसा ही एक प्रयास झारखंड में चल रहा है, जिसमें इस राज्य में लौटे कामगारों को बहुपयोगी वृक्ष लगाने के लिए समर्थन देने की नीति बनाई जा रही है। कोशिश यह है कि ये लोग फलदार वृक्ष लगाएँ, उनकी देखरेख करें और उन उनसे उत्पादित उपज से लाभ पाएँ। ऐसे प्रयास उनके पुनर्वास का बड़ा जरिया भले ना बन पाए, पर इससे रोजगार के साथ साथ उनके गृह राज्य की प्राकृतिक संपदा में विस्तार जरूर होगा। उत्तर प्रदेश एवं बिहार जैसे राज्य भी अपने स्थानीय उत्पादों के साथ लौटकर आई श्रम शक्ति को जोड़कर इस आपदा को अवसर में बदलने की दिशा में नीति विकसित करने एवं लागू करने में कार्यरत है। खेती एवं किसानी को रोजगार एवं लाभकारी व्यवसाय में बदलने की पहल भी इन राज्य सरकारों को तीव्रता से करनी होगी। कृषि उत्पाद और उन पर केंद्रित व्यवसाय रोजगार सृजित करने के बड़े अवसर प्रदान कर सकते हैं। इस इससे राज्य सरकारों सरकारें न केवल लौटे हुए कामगारों के लिए रोजगार की समस्या का समाधान कर पाएंगी, वरन अपनी आंतरिक एवं स्थानीय आर्थिक शक्ति का विकास भी कर सकेंगी।
नेक्स्ट है, कैसे लड़ी चीन से आर्थिक लड़ाई? क्या मतलब कैसे लड़े चीन से आर्थिक लड़ाई? चीन ने गलवान घाटी में जो कायरतापूर्ण हरकत की है, उससे भारतीयों के मन को आक्रोश से भर दिया गया है। जन भावना का उबाल चीनी वस्तुओं के बहिष्कार के रूप में सामने आया है। कोरोना महामारी के कारण विश्व के देशों का तो चीन के प्रति नज़रिया बदला ही है। भारत भी समझ गया है कि हिंदी चीनी भाई भाई नहीं तो नहीं हो सकते। कई विशेषज्ञों का मानना है कि चीनी वस्तुओं के बहिष्कार का चीन पर बहुत अधिक आर्थिक प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि चीन अपने कुल निर्यात का केवल तीन प्रतिशत ही भारत को निर्यात करता है। मात्रा में भले ही यह प्रभाव कम हो, परंतु फ़र्क तो पड़ेगा ही। चीनी समाचार पत्र ग्लोबल टाइम्स ने लिखा भी है कि यदि दोनों देशों के बीच जारी हालात सामान्य नहीं होते हैं तो इसका प्रभाव दोनों देशों के व्यापार पर पड़ेगा। और प्रश्न यह है कि क्या चीनी सामान के बहिष्कार के लिए हमारी तैयारी पूरी है? क्या हम इस चुनौती से लड़ने के लिए तैयार हैं? इसे समझने के लिए हमें दोनों देशों के व्यापारिक संबंधों को समझना होगा। चीन भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश भी करता है। चीनी कंपनी अलीबाबा अलीबाबा ने स्नैपडील, पेटीएम, बिग बास्केट, जोमैटो आदि में और टेंसेंट ने ओला, स्विगी, हाइक आदि में निवेश किया हुआ है। श्याओमी, ओप्पो आदि चीनी कंपनियों ने भारत में उत्पादन क्षेत्र खोले हुए हैं। चीन ने भारत में आठ अरब डॉलर से भी अधिक का निवेश किया है। यह अक्षय ऊर्जा, मोटर कलपुर्जे, स्टील, दवा, उपभोक्ता वस्तुओं और इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग में है। जब हमारी निर्भरता चीन पर कुछ ज़्यादा ही है तो हम चीनी वस्तुओं का बहिष्कार कैसे कर सकते हैं? विश्व व्यापार की शर्तों के कारण यद्यपि भारत प्रत्यक्ष रूप से चीन के व्यापार पर प्रतिबंध नहीं लगा सकता, परंतु चीनी वस्तुओं के बहिष्कार के द्वारा हम कुछ व्यापार कम कर सकते हैं, लेकिन चीन की बड़ी आर्थिक चोट पहुँचाने के लिए हमें अपने निर्यात को बढ़ाना होगा। नई तकनीक को प्रोत्साहन के साथ साथ नौकरशाही पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। भारत में सस्ती बिजली की उपलब्धता भी एक मुद्दा है। चीन में प्रति किलोवाट विद्युत की लागत तीन रुपये है, जबकि भारत में यह आठ नौ रुपये आती है। कहने को तो भारत जीडीपी के आधार पर विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, पर चीन की तुलना में पाँच गुनी कम है। भारत की अर्थव्यवस्था दो दशमलव नौ ट्रिलियन डॉलर है, जबकि चीन की चौदह दशमलव एक ट्रिलियन डॉलर है। भार, भारतीय बाज़ार की विशाल उपभोक्ता क्षमता को देखते हुए चीन खुद को भारत से दूर नहीं रख सकता है। चीन को आर्थिक चोट देने के लिए चीनी सामान के बहिष्कार से ज़्यादा उसे अधिक निर्यात करने की नीति बनाने की ज़रूरत है। जब भी हम जातिवाद विवादों पर एवं वोट बैंक की राजनीति को दरकिनार कर विकास पर ध्यान देने प्रा, देना प्रारंभ करेंगे तो देश को आत्मनिर्भर बनने से कोई नहीं रोक पाएगा।
नेक्स्ट है, नाकामी का सबक। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय की ओर से कराए गए एक सर्वे के अनुसार इस निष्कर्ष पर आश्चर्य नहीं है कि सांसद आदर्श ग्राम योजना के अपेक्षित उद्देश्य पूरा नहीं हो सका है। इस महत्वाकांक्षी योजना के सही ढंग से आगे न बढ़ने के आसार तभी उभर आए थे जब यह सामने आया था कि संसद सदस्य गाँवों को गोद लेने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं। चूँकि खुद सत्ता पक्ष के सांसदों और यहाँ तक कि केंद्रीय मंत्रियों ने भी इस योजना के तहत गाँवों के विकास का बीड़ा नहीं उठाया, इसलिए इसकी उम्मीद कम ही थी कि विपक्षी दलों के सांसद इसके प्रति दिलचस्पी दिखाएँगे। यह हर लिहाज से एक अच्छी योजना थी। प्रधानमंत्री ने सांसदों के ज़रिए गाँवों की तस्वीर बदलने की इस योजना की घोषणा लाल किले की प्राचीर से की थी, यानी कि 15 अगस्त 2014 को की गई थी और 11 अक्टूबर 2014 को ये लॉन्च की गई थी। ये इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर इसे याद कर लीजिएगा। यदि लोकसभा और राज्यसभा के करीब 800 सांसद हर साल एक गाँव को गोद लेते तो उसे विकसित करते तो आज आदर्श गाँवों की संख्या हज़ारों में होती। ये गाँव न केवल आत्मनिर्भर होते बल्कि ग्रामीण विकास का आदर्श उदाहरण भी पेश कर रहे होते। चूँकि खुद ग्रामीण विकास मंत्रालय की ओर से कराया गया सर्वे सांसद आदर्श ग्राम योजना की नाकामी को बयां कर रहा है, इसलिए संशय के लिए कोई गुंजाइश नहीं रह जाती है। गाँव की सूरत बदलने वाली एक उपयोगी योजना के ऐसे हश्र पर केवल अफसोस ही नहीं किया जाना चाहिए, बल्कि हर स्तर पर ऐसे उपयोग किए जाने चाहिए जिससे अन्य योजनाएँ और खासकर ग्रामीण विकास से जुड़ी योजनाएँ असफलता का मुँह ना देख पाएँ। तो ये एडिटोरियल पेज के ये तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है स्पोर्ट्स पेज की कि पाक टीम के तीन cricketer corona positive. Pakistan cricket cricketer Shadab Khan, Haris Rauf और रुकी हैदर अली सोमवार को कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तीनों खिलाड़ियों के संक्रमित होने की जानकारी दी है। रविवार को जब खिलाड़ियों का टेस्ट हुआ तो तीनों में किसी तरह के लक्षण नहीं दिखाई दिए थे, यानी कि स्वस्थ होने के लक्षण नहीं दिखाई दिए थे। इन खिलाड़ियों को इंग्लैंड दौरे पर पाकिस्तानी टीम में जगह मिली थी। तीनों खिलाड़ी स्वयं पृथकवास में चले गए हैं। पाकिस्तान पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर आकिब जावेद ने रहस्योद्घाटन करते हुए कहा कि उन्हें टीम के साथी खिलाड़ियों ने ही इस मैच फिक्सिंग करने को कहा था। ये एक देखिए, इसी में दूसरी न्यूज़ दी हुई है। और उन्होंने दावा किया कि उन्हें यह भी धमकी दी गई थी कि बात नहीं मानी गई तो उनका कैरियर खत्म कर दिया जाएगा। तो ये आज का, यानी 23 जून 2020 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।